वैलेंटाइन डे आप सभी मनाते होंगे लेकिन कि आप जानते हैं वैलेंटाइन डे क्यों मनाया जाता है। आज हम आप को बताते हैं कि वैलेंटाइन डे क्यों मनाया जाता है और वैलेंटाइन डे का इतिहास क्या है। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस के बारे में आप लोगों को अपडेटिट चीज़े मिलती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। परवरी को मनाए जाने वाले वैलेंटाइन डे का इतिहास बहुत पुराना है। दरसल रोम की तीसरी सदी में एक राजा हुआ करते थे जिसका नाम क्लोडियस था। वह मानते थे कि शादी करने से पुरुष की शक्ती और बुद्धी खत्म हो जाती है। इसी कारण उसने पूरे राज्ये में ये फर्मान जारी करा दिया कि आज से कोई भी सैनिक या अधिकारी शादी नहीं करेगा। लेकिन संथ वैलेंटाइन को क्लोडियस की ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आई और उन्होंने इस फर्मान का जम कर विरोध भी किया। संथ वैलेंटाइन ने पूरे राज्ये के लोगों को शादी करने के लिए जागरूप करना शुरू कर दिया। इसी के चलते संथ वैलेंटाइन ने कई सैनिकों और अधिकारियों का विवा करवाया। जब कलोडियस को संथ वैलेंटाइन दुआरा किये गए विरोध का पता चला तो उन्होंने संथ वैलेंटाइन को बंदी बनाने का फर्मान जारी कर दिया। जिस कालकोटी में संथ वैलेंटाइन को बंदी बनाया गया था। उस जेल के जेलर ने उन्हें अपनी अंधी बेटी के बारे में बताया। संथ वेलेंटाइन को विवा के लिए विरोध करने को कहा। संथ वेलेंटाइन ने ऐसा करने से साफ इनकार कर दिया। इसके बाद राजा क्लोडियस ने संथ वेलेंटाइन को फांसी लगाने का आदेश दे दिया। फांसी का आदेश सुनते ही संथ वेलेंटाइन ने एक प् श्वारा वैलंटाइन डे मनाया जाने लगा। आज भी अगर कोई प्रेमी या प्रेमी का वैलंटाइन डे के दिन पत्र लिखते हैं, तो नीचे फ्रॉम योर वैलनटाइन ही लिखते हैं। लेकिन आज के जमाने में लोग greeting cards दे कर ही काम चला लेते हैं। दोस्तों हमें comment करके जरूर बताएं कि आपको हमारी video कैसी लगी और अगर अच्छी लगी तो इसको like और share करना ना भूलें।